तो अगला टॉपिक शुरू करते हैं आज, ठीक है। तो आज मैं टॉपिक आप लोगों को जो पढ़ाने जा रहा हूं, आज जो हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं that is, पहले मैं आपको ENERGY पढ़ाऊंगा, ऊर्जा, ENERGY ऊर्जा टॉपिक शुरू करेंगे, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें ऐसी होंगी जो आपने ध्यान देना है, पढ़ना है, ठीक है। तो ENERGY, ENERGY क्या होता है? सबसे पहले ENERGY है क्या? तो energy is the efficiency to do work, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। ये कार्य करने की क्षमता होती है, कार्य करने की क्षमता, एफिशिएंसी टू do work, ठीक है। हम ENERGY को कौन-कौन सी यूनिट में मापते हैं? अगर ENERGY के यूनिट की बात की जाए तो हम अपने अंदर जो हम जनरली ENERGY को मेजर कर रहे हैं वो हम किस इकाई में करते हैं, आपको भी अच्छे से पता है कि आप इसे कैलोरी में, आप इसे कैलोरी में मेजर करते हो अपनी बॉडी में, ठीक है। लेकिन जनरली जो ENERGY का यूनिट होता है वो जूल भी होता है, जूल भी होता है। अब क्वेश्चन ये है कि फिर इन दोनों में रिलेशन क्या होता है? तो एक सिंपल सी बात है कि वन कैलोरी 4.18 जूल के इक्वल होता है, ठीक है। वन कैलोरी 4.18 जूल के इक्वल होता है, ये रिलेशन होता है इन दोनों में, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आएगी, कुछ समझ नहीं आएगा या जो भी होगा तो पूछ जरूर लेना, ठीक है। तो one calorie 4.18 joule, I mean कि कैलोरी बड़ी यूनिट है, कहने का मतलब ये है कि कैलोरी ज्यादा बड़ी यूनिट है। चलो आगे देखते हैं। तो ENERGY में अगर हम अपने अर्थ पर ENERGY के सोर्स की बात करें कि ऊर्जा का स्रोत क्या है, source of energy on earth, source of energy on earth, पृथ्वी पर ऊर्जा का स्रोत। देखो हमारी पृथ्वी पर ENERGY एक ही स्रोत से मिलता है और वो है सन, सूर्य। Sun only source of energy है हमारे अर्थ के ऊपर। हमारी पृथ्वी पर जितना भी ENERGY है, मतलब 99.99% जो हमारे अर्थ पे ENERGY का सोर्स है वो सन है। सन से ही सारी ENERGY हमें मिलती है। लेकिन हम इस ENERGY का डायरेक्ट यूज तो कर नहीं सकते, एनिमल्स इस ENERGY का डायरेक्ट यूज नहीं कर सकते, है ना। सन डायरेक्टली इसे यूज नहीं कर सकते। तो पहले इसका यूज करते हैं ग्रीन प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स, हरे पौधे पहले इसका उपयोग करते हैं। हरे पौधों में फोटोसिंथेसिस होता है, पहले भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो इसीलिए इसीलिए सिर्फ ग्रीन प्लांट्स को ही, सिर्फ हरे पौधों को ही हम लोग प्रोड्यूसर की कैटेगरी में रखते हैं, उत्पादक की कैटेगरी में रखते हैं, प्रोड्यूसर। बाकी आपके जितने भी होते हैं सारे के सारे क्या होते हैं, कंज्यूमर होते हैं, है ना। एनिमल्स जो भी होते हैं, जंतु जो भी होते हैं, ये सारे के सारे कंज्यूमर की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। अगर बात की जाए प्रोड्यूसर की, तो प्रोड्यूसर सिर्फ पृथ्वी पर ग्रीन प्लांट है, प्रोडक्शन का काम सिर्फ इसका होता है, बाकी सारे कंज्यूमर की कैटेगरी में आ जाते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो तो मैंने आपको क्या बताया, ग्रीन प्लांट ओनली प्रोड्यूसर है। तो देखते हैं जरा, और ये फूड चेन भी होता है, ये सारे एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं अपने भोजन के लिए, ठीक है। तो मैंने बताया आपको कि ग्रीन प्लांट किस कैटेगरी में आ जाएंगे, प्रोड्यूसर की कैटेगरी में आ जाएंगे, ठीक है, उत्पादक। फिर इनको जो खाएंगे, अब बाकी सारे क्या है, कंज्यूमर है, तो इनको जो खाएंगे वो कहलाते हैं प्राइमरी कंज्यूमर, उनको प्राइमरी कंज्यूमर की कैटेगरी में रखा जाता है, यानी कि प्राथमिक उपभोक्ता। अब तो सारे ही उपभोक्ता होंगे, तो प्राथमिक उपभोक्ता की कैटेगरी में आता है वो। फिर जो इनको खाएंगे वो होते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर, जो इनको भी खा लेते हैं वो सेकेंडरी कंज्यूमर होते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता की कैटेगरी में आ जाते हैं वो। और फिर जो इन्हें भी खा लेते हैं वो टर्शरी कंज्यूमर कहलाते हैं, टर्शरी कंज्यूमर, तृतीयक उपभोक्ता कहलाते हैं वो, तृतीयक उपभोक्ता। इस तरह से ये बटा होता है। अब इसके एग्जाम्पल भी देख लेते हैं कि कहाँ पे कौन सा आएगा। तो ग्रीन प्लांट तो आपको पता ही है। प्राइमरी कंज्यूमर के एग्जाम्पल में कौन कौन आ जाएगा, जैसे काउ आ गया, गॉट है, है ना, गाय, बकरी, ये सब प्राइमरी की कैटेगरी में आ जाएंगे, प्राथमिक, कि ये पौधों पे आश्रित हैं। सेकेंडरी कैटेगरी में कौन आ जाएंगे, जैसे लाइक टाइगर है, लॉयन है, ये सेकेंडरी कंज्यूमर की कैटेगरी में आ जाते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता की कैटेगरी में आ जाते हैं, ठीक है। और जो टर्शरी कंज्यूमर है इनमें क्या क्या आ जाएगा, जैसे कि मान लो हॉक है, चील वगैरह, ठीक है, स्नेक है, ये सब आ सकते हैं इस कैटेगरी में, ठीक। तो ये ध्यान रखेंगे आप। तो ये टर्शरी कंज्यूमर का आपका कैटेगरी बन जाता है। अब देखो <clears throat> इनको हम ट्रॉफिक लेवल भी कहते हैं। ये जो हमने स्तर लिखा है इनको हम ट्रॉफिक लेवल भी कहते हैं, यानी कि पोषण स्तर।
इनको पोषण स्तर भी कहा जाता है, ट्रॉफिक लेवल भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें हर ट्रॉफिक लेवल पर क्वेश्चन ये बनता है कि इसमें हर ट्रॉफिक लेवल पर कितने परसेंट ENERGY का ट्रांसफर होता है, ठीक है, हर ट्रॉफिक लेवल पे कितने परसेंट ENERGY का ट्रांसफर होता है। तो ओनली टेन परसेंट ENERGY ही ट्रांसफर हो पाता है, ठीक है ना, टेन परसेंट ENERGY ही ट्रांसफर हो पाता है। ये एक जनरल रूल है कि टेन परसेंट ENERGY ट्रांसफर होगा, हंड्रेड परसेंट नहीं होता। ये नेचर ने ऐसा बनाया ही है। अब हंड्रेड परसेंट अगर ट्रांसफर होगा तो सारे ग्रीन प्लांट्स एक बार में खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए हर अपर लेवल पे जनसंख्या कम है, तो ओनली टेन परसेंट ही ENERGY ट्रांसफर होता है। अब सपोज मान लो, यहाँ पे हम देखेंगे, देखो मान लो कि प्रोड्यूसर लेवल पर हमने माना कि प्रोड्यूसर लेवल पर, आई मीन कि ग्रीन प्लांट्स प्रोड्यूसर लेवल पर टोटल थाउजेंड ग्राम कार्बोहाइड्रेट है, टोटल थाउजेंड ग्राम कार्बोहाइड्रेट है। तो अब ये ट्रांसफर जब होगा तो ये प्राइमरी कंज्यूमर तक कितना पहुंचेगा? ओनली टेन परसेंट पहुंचेगा, तो ये हंड्रेड ग्राम पहुंचेगा प्राइमरी कंज्यूमर तक। फिर ये सेकेंडरी कंज्यूमर तक कितना पहुंचेगा? तो इसका भी टेन परसेंट यानी कि दस ही ग्राम पहुंचेगा। फिर ये टर्शरी कंज्यूमर तक कितना पहुंचेगा? तो एक ग्राम ही पहुंचेगा। तो हर ट्रॉफिक लेवल पर आप देख रहे हो कि अपने नीचे वाले का ओनली टेन परसेंट ही ENERGY ट्रांसफर होता है, टेन परसेंट ENERGY रूल होता है, ठीक है। क्लियर है यहां तक सभी को? इस पॉइंट तक तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये आपका टेन परसेंट वाला रूल हो जाता है। अब आप चाहे इसे पॉपुलेशन कह लो, जनसंख्या कह लो या ENERGY कह लो, कुछ भी यूज कर सकते हो। तो नीचे का जो ऊपर वाला होता है वो ओनली टेन परसेंट होता है। ओके, तो इस तरह से एक ENERGY पिरामिड भी बन जाता है। इस तरह से ENERGY पिरामिड का भी फॉर्मेशन होता है। तो ये पिरामिड देख लेते हैं। सबसे नीचे जो होंगे, सबसे नीचे वो होंगे प्रोड्यूसर यानी कि ग्रीन प्लांट प्रोड्यूसर। फिर ऊपर होंगे प्राइमरी कंज्यूमर, प्राथमिक उपभोक्ता। फिर इनके ऊपर होंगे सेकेंडरी कंज्यूमर, द्वितीयक उपभोक्ता, और सबसे ऊपर होंगे टर्शरी कंज्यूमर। तो ये ना साइज श्रिंक होता जा रहा है, जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हो तो साइज घटता जा रहा है। तो साइज के घटने का क्या मतलब है यहाँ पे? साइज के घटने का यही मतलब है कि बायोमास कम होता जा रहा है या ENERGY कम होती जा रही है। तो इस तरह से बने पिरामिड को हम ENERGY पिरामिड कहते हैं। ये ENERGY पिरामिड कहलाता है आपका। तो ये ENERGY में वो टॉपिक है जो आपको पढ़ना था, ठीक है। और वैसे तो अगर हम ENERGY टॉपिक की बात करें तो वो फिजिक्स में आता है, उतना नहीं पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है। ईवीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ना है, तो ईवीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से ही मैंने आपको पढ़ाया है ये। चलो जी आगे चलते हैं, अब अगले पॉइंट पे आते हैं। ENERGY के बाद अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ पॉल्यूशन टॉपिक, प्रदूषण, पॉल्यूशन टॉपिक। तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एनवायरनमेंट से रिलेटेड, और यहाँ से भी आपके क्वेश्चंस वगैरह आएंगे ही एग्जाम के अंदर। तो आप वैसे पॉल्यूशन को चार कैटेगरी में डिवाइड करते हो। चार कैटेगरी कौन कौन सी होती है? एक होता है आपका एयर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन यानी कि वायु प्रदूषण। दूसरा होता है वाटर पॉल्यूशन यानी कि जल प्रदूषण, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन। तीसरा होता है आपका सॉइल पॉल्यूशन, या फिर पहले नॉइज लिख लो, नॉइज पॉल्यूशन, ध्वनि प्रदूषण। और चौथा होता है सॉइल पॉल्यूशन, मृदा प्रदूषण। देखो हम लोग ना कहानियों पे नहीं जाएंगे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। हमने, हम ऐसे लिखने नहीं बैठे कि ना कंपनियों से निकलने वाला धुआं, ये वो फलां ठिकाना है ना, ये सब नहीं, ये सब इस तरह के क्वेश्चन जो बनेंगे वही हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर, फालतू की चीजों को डिस्कस ना करके। पहले मैं आपको एयर पॉल्यूशन से रिलेटेड चीजों को पढ़ाऊंगा। वायु प्रदूषण, एयर पॉल्यूशन, वायु प्रदूषण। देखो जो कोई भी पॉल्यूशन करते हैं उनको कहा जाता है पॉल्यूटेंट्स। प्रदूषण करने वाले को पॉल्यूटेंट्स कहा जाता है, प्रदूषक, प्रदूषक। तो एयर के दो तरह के पॉल्यूटेंट्स होते हैं, एक होता है प्राइमरी और एक होता है सेकेंडरी, प्राथमिक और द्वितीयक, ठीक है। दो तरह के प्रदूषक हो जाते हैं, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी कौन से होते हैं? जो डायरेक्ट सोर्स से निकल के आते हैं, जो प्रत्यक्ष स्रोत से आते हैं उनको प्राइमरी कहते हैं, ठीक है। तो जैसे कि इसमें SO2 हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, NO2 हो गया, ये सब डायरेक्ट निकल के आते हैं, तो ये डायरेक्ट सोर्सेस की कैटेगरी में आ जाते हैं। जबकि सेकेंडरी क्या होता है कि जब ये इन्वायरमेंट में आ जाते हैं तो ये फर्दर रिएक्ट करके कुछ और भी बनाते हैं, है ना। इन्वायरमेंट में प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स के रिएक्शन से ये क्रिएट होते हैं, तो इनको सेकेंडरी पॉल्यूटेंट कहा जाता है। तो सेकेंडरी की कैटेगरी में आपके कौन कौन से आ जाएंगे, जैसे कि पैन और ओजोन, ठीक है, पैन और ओजोन आ जाएगा, ये दो याद रखेंगे आप सेकेंडरी की कैटेगरी में। तो ये आपके पॉल्यूटेंट्स हो जाते हैं, एयर पॉल्यूटेंट्स। चलो एयर पॉल्यूटेंट्स में अब कुछ और चीजों को हम डिस्कस करते हैं। तो पढ़ेंगे आगे हम green house gas, green house gas, हरित गृह गैस। पहले तो इन गैसेस का आप कैटेगरी लिख लो, कौन कौन से आते हैं इस कैटेगरी में। Carbon dioxide, chlorofluorocarbon, carbon dioxide, chlorofluorocarbon, nitrogen dioxide, nitrogen dioxide, water vapour, जलवाष्प, वाटर वेपर, जलवाष्प और मीथेन। मीथेन होता है आपका CH4। ये वो गैसेस हैं जो ग्रीन हाउस गैसेस की कैटेगरी में आते हैं। अब पहली बात तो ग्रीन हाउस गैसेस होते क्या हैं, हरित गृह गैस होते क्या है, इन्हें समझते हैं। जो पहला पॉइंट आपने जानना था वो ये जानना था कि इसमें कौन कौन सी कैटेगरीज आ रही हैं। Carbon dioxide, chlorofluorocarbon, nitrogen dioxide, water vapour and methane, ये चीजें आ जाएंगी। ये गैस क्या करती है कि सन से आने वाले हीट को ट्रैप करती है। इनका काम है ऊष्मा को जकड़ना। सन से आने वाले हीट को ट्रैप कर रही है ये, ऊष्मा को जकड़ती हैं और इस तरह से अर्थ के टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम करती है ये सारी की सारी गैसेस। तो भाई नॉर्मली तो ये ठीक है, है ना, लेकिन अभी क्या है कि हम लोग जीवाश्म ईंधनों का उपयोग करते हैं, हम लोग जीवाश्म ईंधन का उपयोग करते हैं, ठीक है, फॉसिल फ्यूल का यूज करते हैं। तो अब इस फॉसिल फ्यूल के यूज होने से इन गैसों की मात्रा बढ़ रही है दिन पे दिन, ये गैस बढ़ रहे हैं दिन प्रतिदिन। तो जब ये गैस बढ़ेंगे तो ये हीट भी ज्यादा ट्रैप करेंगे, ऊष्मा भी ये ज्यादा अवशोषित करेंगे, फिर अर्थ का टेम्परेचर भी बढ़ने लगेगा। तो अब जो ये कंडीशन क्रिएट होगा तो इसको आप ग्लोबल वार्मिंग कहते हो, ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक ताप। ग्लोबल वार्मिंग वैश्विक ताप, है ना। तो भाई ग्रीन हाउस गैसेस ये नॉर्मल गैसेस हैं जो सन के हीट को ट्रैप करके, सूर्य के ऊष्मा को जकड़ के पृथ्वी के तापमान को कंट्रोल करते हैं। लेकिन अगर ये गैस खुद ही बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो हीट ज्यादा ट्रैप होगा, अर्थ का जो टेम्परेचर है वो बढ़ेगा, और टेम्परेचर बढ़ेगा तो आप इसे ग्लोबल वार्मिंग कहोगे। तो ग्लोबल वार्मिंग से समस्या क्या आएगी? ग्लोबल वार्मिंग से समस्या क्या आएगी कि तो ग्लेशियर जो है ये पिघलने लगेंगे, ग्लेशियर पिघलने लगेंगे, और ग्लेशियर पिघलेंगे तो पानी समुद्र में आएगा, समुद्र तल बढ़ेगा, जो लैंड है वो डूब जाएंगे, है ना। दुनिया भर के ऐसे बहुत सारे आइलैंड्स हैं जिनको खतरा भी है ग्लोबल वार्मिंग से, वैश्विक ताप से परेशानी भी है जिन्हें। अभी करंट में, करंट में आपने सुना होगा इंडोनेशिया नाम का एक देश है। इंडोनेशिया को अपना कैपिटल चेंज करना पड़ा। अब ये नुसंतारा को अपनी राजधानी बना रहा है क्योंकि जकार्ता ग्लोबल वार्मिंग की वजह से धीरे धीरे डूब रहा है। और इंडोनेशिया लार्जेस्ट आइलैंड ग्रुप है पूरी दुनिया का, largest island group of the world. तो जकार्ता से राजधानी शिफ्ट करने की वजह ही यही रही, नुसंतारा, ग्लोबल वार्मिंग मेन वजह रही इसकी, ठीक है। चलो, तो ये हमने जाना ग्रीन हाउस गैस के बारे में। अब ग्रीन हाउस गैस के बाद डिस्कस करेंगे एसिड रेन। अब एसिड रेन के बारे में जानते हैं, अम्लीय वर्षा के बारे में अब डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो कौन कौन सी गैस हैं जो एसिड रेन बनाती हैं, कौन कौन सी गैस है? तो एक तो carbon dioxide, CO2, sulphur dioxide, SO2 और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2। ये वो गैस हैं जो एसिड रेन का फॉर्मेशन करती है, जो अम्लीय वर्षा बनाती है। अब अम्लीय वर्षा क्या होता है? कोई भी रेन, कोई भी रेनफॉल जिसका पीएच लेस देन 5.6 होता है, जिसका पीएच 5.6 से कम होता है, उसको हम एसिड रेन की कैटेगरी में डाल देते हैं, उसको हम अम्लीय वर्षा की कैटेगरी में डाल देते हैं। अगर पीएच 5.6 से कम है तो पीएच क्या होता है? एसिड और बेस का पता लगाने के लिए यूज करते हैं। पीएच होता है पावर ऑफ हाइड्रोनियम, ये होता है पावर ऑफ हाइड्रोनियम, पीएच। और कोई कितना एसिड है कितना बेस है उसका पता लगाने के लिए पीएच यूज किया जाता है। अगर किसी का पीएच मोर देन सेवन है तो उसको हम बेस की कैटेगरी में रखते हैं। अगर ये पीएच लेस देन सेवन है तो उसको हम एसिड की कैटेगरी में रखते हैं। अगर पीएच इक्वल टू सेवन है तो फिर हम उसको न्यूट्रल की कैटेगरी में रखते हैं, उदासीन की कैटेगरी में रखते हैं। तो अगर एसिड, अगर किसी रेन का पीएच पाँच से पाँच दशमलव छह से कम चला जाता है तो उसको एसिड रेन की कैटेगरी में डाल दिया जाता है, अम्लीय वर्षा की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। और ये वो गैस हैं जो इनको बनाते हैं। तो जैसे कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोनिक एसिड बनाता है, ये कार्बोनिक एसिड बनाता है। सल्फर डाइऑक्साइड सल्फ्यूरिक एसिड बनाता है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड नाइट्रिक एसिड बनाता है। इस तरह से ये एसिड बनते हैं। और जब यही एसिड रेन के साथ धरती पे गिरते हैं तो आप उसको एसिड रेन कहते हो। तो एसिड रेन का नुकसान क्या है, एसिड रेन का हार्मफुल इफेक्ट क्या है हमारे जीवन पर? एक तो देखो, एसिड रेन से अगर हम इसके हार्मफुल इफेक्ट की बात करें, हानिकारक प्रभाव, तो एक तो स्किन इरिटेशन, स्किन इरिटेशन, त्वचा में जलन। एक तो इससे त्वचा में जलन होती है एसिड रेन के कारण, अगर त्वचा पे पड़ जाए तो। दूसरा, डिक्रीजेस फर्टिलिटी ऑफ सॉइल, मिट्टी की उर्वरकता को घटाता है। डिक्रीजेस फर्टिलिटी ऑफ सॉइल, मिट्टी की उर्वरकता को घटाता है, मिट्टी के फर्टिलिटी को कम करता है, डाउन करता है, ठीक है। तीसरा, कुछ हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स पे भी इसके हानिकारक प्रभाव देखे गए हैं। ऐतिहासिक इमारतें लाइक जैसे ताजमहल, अब ताजमहल येलोइश पड़ता जा रहा है, तो येलोइश पड़ने की वजह क्या है? एसिड रेन। एसिड रेन की वजह से पीला पड़ता जा रहा है। तो ये सारे के सारे हार्मफुल इफेक्ट है। Skin irritation, decreases fertility of soil, और ऐतिहासिक इमारतों का जो रंग है लाइक जैसे ताजमहल, इस पे भी इसका असर देखा गया है। चलो, एसिड रेन में आपको इतनी सी चीजों को ध्यान रखना है। अब एसिड रेन के बाद नेक्स्ट पॉइंट पे मैं आऊंगा। अब हम पढ़ेंगे ओजोन लेयर के बारे में।
ओजोन परत। अभी तक ये सारा एयर पॉल्यूशन का ही पार्ट है, क्योंकि ये सारी चीजें एयर की वजह से ही क्रिएट हो रही हैं, ये सारी चीजें एयर की वजह से ही बन रही है, ठीक है। तो इन सबको हमने एयर पॉल्यूशन की कैटेगरी में ही रखा हुआ है, उसी में कैटेगराइज किया हुआ है। तो इसी में अब हम समझेंगे ओजोन के बारे में। देखो ओजोन जो लेयर है ये हमारे अर्थ से कितनी हाइट पर प्रेजेंट है? 50 किलोमीटर। ये हमारी पृथ्वी से 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर उपस्थित है, जिसको हम स्ट्रेटोस्फेयर कहते हैं। प्रेजेंट इन स्ट्रेटोस्फेयर, ये एटमॉस्फेयर के लेयर का नाम है, स्ट्रेटोस्फेयर लेयर का नाम है, ठीक है। एक्चुअली जब आप पृथ्वी से नीचे से ऊपर की ओर जाते हो, स्ट्रेटोस्फेयर को हिंदी में क्या कहा जाता है? क्षोभ मंडल। एक बार अपना अपना लैंग्वेज बता देना है ना, कि कौन किस लैंग्वेज में प्रिपरेशन कर रहा है। रीजन ये है कि फिर मैं उसी हिसाब से फिर चलूंगा। सारे अगर इंग्लिश वाले हो तो हिंदी पे ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, अगर हिंदी वाले हैं तो फिर हिंदी बताना पड़ेगा। अच्छा नहीं, फिर दोनों लैंग्वेज रखते हैं, है ना, इंग्लिश हिंदी दोनों वाले, ठीक है, कोई नहीं, दोनों ही लैंग्वेज रखेंगे। देखो भाई, सॉरी ये शोप नहीं होगा, समताप मंडल होगा। हिंदी में इसको समताप मंडल कहते हैं, सही कर लेना, समताप मंडल कहते हैं। जब आप ना अर्थ के नीचे से ऊपर की ओर जाते हो तो एटमॉस्फेयर के कई लेयर है, एटमॉस्फेयर के कई लेयर है। ट्रोपोस्फेयर जिसको हम क्षोभ मंडल कहते हैं हिंदी में, इसके ऊपर आपका पड़ता है स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर जिसको हम हिंदी में समताप मंडल कहते हैं, समताप मंडल। फिर इसके ऊपर पड़ता है मेसोस्फेयर, मेसोस्फेयर जिसको हम हिंदी में मध्य मंडल कहते हैं, मध्य मंडल। मेसोस्फेयर के बाद पड़ता है आपका आयनोस्फेयर जिसे हम आयन मंडल कहते हैं, आयन मंडल, और सबसे लास्ट में आपका पड़ता है एक्सोस्फीयर, एक्सोस्फीयर जिसको हम बाह्य मंडल कहते हैं। अब क्वेश्चन जो है कि ओजोन लेयर किसका पार्ट होता है, तो स्ट्रेटोस्फीयर का होता है। स्ट्रेटोस्फीयर के सबसे समताप मंडल के सबसे ऊपरी भाग में जाके ये पाया जाता है 50 किलोमीटर की हाइट पर, ठीक है। इन लेयर से भी ओजोन तो मैं डिस्कस करता हूं, इन लेयर से भी रिलेटेड कुछ कुछ पॉइंट्स जो ध्यान रखेंगे जो एग्जाम के अंदर है, ठीक है। एक तो चलो मैं, ये भी आपका एयर का पार्ट है तो यहीं पे बता दे रहा हूं मैं। सबसे पहले अगर हम क्षोभ मंडल की बात करें, क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फेयर, तो क्षोभ मंडल की खास बात कि यहाँ पे मौसम से जितनी भी चीजें होती है सारी यही होती है। मौसमी घटनाएं, वेदर फिनोमिना, जितने भी आपके वेदर है यहीं पाए जाते हैं। तो यानी अगर क्वेश्चन वेदर क्या होता है, जैसे क्लाउड, बादल वगैरह, रेन वगैरह, तूफान वगैरह, तो ये इससे ऊपर नहीं होता। अगर क्वेश्चन पूछे क्लाउड किसमें होता है तो ट्रोपोस्फेयर में ही होता है, ठीक है। ट्रोपोस्फेयर में सभी लिविंग्स रहते हैं, सजीव इसके ऊपर नहीं रहते। जो लिविंग्स है वो इसी लेयर में रहते हैं, इससे ऊपर सजीव नहीं रह सकते ट्रोपोस्फेयर से ऊपर। तो मौसमी घटनाएं, यानी कि अगर मान लो पूछा कि बर्ड्स किस लेयर में उड़ते हैं, तो बर्ड्स किस लेयर में उड़ते हैं, आंसर यही होगा, क्षोभ मंडल ही होगा, ट्रोपोस्फेयर ही होगा। इससे ऊपर लिविंग का मतलब नहीं बनता। अगला लेयर था आपका स्ट्रेटोस्फेयर। तो स्ट्रेटोस्फेयर में हम लोग मेनली क्या कहते हैं कि ओजोन तो पढ़ने ही वाले हैं, इसके अलावा क्या क्या इसमें आपको और जानना चाहिए, हिंदी में समताप मंडल कहते हैं। तो यहाँ पे वेदर फिनोमिना नहीं होता, नो वेदर, मौसम जैसी कोई चीज नहीं होती, मौसमी घटनाएं अनुपस्थित, मौसमी घटनाएं अनुपस्थित। तो इसीलिए स्ट्रेटोस्फेयर को एयरक्राफ्ट के लिए अच्छा माना जाता है, वायुयान हेतु, वायुयान हेतु ये सबसे उत्तम मंडल है एयरक्राफ्ट के लिए, क्योंकि मौसम से कोई डर नहीं होता यहाँ पे। तो वायुयान उड़ाने के लिए जो वायुयान का रास्ता कवर होता है वो इसी में होता है। तीसरा है मेसोस्फीयर।
जिसको आप हिंदी में मध्यमंडल कहते हैं। तो मेसोस्फीयर की खास बात क्या है मध्यमंडल की, कि ये हमें मेटियोराइट से बचाता है। मेटियोराइट्स, उल्का, उल्का पिंड से बचाता है। उल्का पिंड क्या होते हैं? कोई भी आकाशीय पिंड या चट्टान वगैरह जो हमारी पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं और जलने लगते हैं, तो वो जलते है तो टूटते हुए तारों की तरह दिखते हैं, वो शूटिंग स्टार्स की तरह दिखाई देते हैं वो, ठीक है, टूटते हुए तारों की तरह। तो मेटियोराइट्स यहीं पे जल के खाक हो जाते हैं, इस तरह से ही हमें बचाता है उससे। आयनोस्फीयर, आयन मंडल। देखो आयन क्या होता है, किसी भी चीज के ऊपर जब आवेश हो, चार्ज हो, पॉजिटिव नेगेटिव, तो उसको आयन कहते हैं। तो आयनोस्फीयर इसका नाम इसलिए पड़ा है क्योंकि इसमें आयन्स पाए जाते हैं, इसमें आयन पाए जाते हैं और ये आयन रेडियो तरंगों को परावर्तित करते हैं। रेडियो तरंगे जो होती है, हमारे फोन वगैरह से तरंगे जाती है, इनको ये परावर्तित करती है। तो इसीलिए आप कहोगे कि आयनोस्फीयर हमारी कम्युनिकेशन में सहायता करता है, कम्युनिकेशन में हेल्प करता है, ये संचार में सहायक होता है, हेल्प्स इन कम्युनिकेशन, संचार में सहायक होता है। तो ये सारे के सारे आपके लेयर हैं। हम अभी क्या मेल डिस्कस करेंगे, स्ट्रेटोस्फीयर के ओजोन लेयर के बारे में जानेंगे। ओजोन परत एनवायरमेंटल इशू में ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इधर आ जाओ। तो मैंने कहा था कि ओजोन 50 किलोमीटर की हाइट पे होता है, स्ट्रेटोस्फीयर का पार्ट है, O3 होता है इसका फॉर्मूला, O3, ठीक है। तो ये क्या करता है, prevents harmful UV radiations, ultraviolet radiations होती है, पैराबैंगनी किरणें, हानिकारक पैराबैंगनी किरणों को रोकता है, हानिकारक पैराबैंगनी किरणों को रोकता है, ये इसका काम है। पैराबैंगनी किरणों को दो कैटेगरी में बांट देते हैं। वैसे तो सन से जो भी हीट आता है, आता ही रेडिएशन के रूप में है, तो इसमें एक यूवीए हो गया और एक यूवीबी हो गया, ये हमारे लिए हार्मफुल होता है, तो इसको रोकने का काम करता है ओजोन लेयर, ठीक है। लेकिन एक ऐसी भी गैस है जो इसको नुकसान पहुंचाती है, सीएफसी। सीएफसी आपका क्लोरो फ्लोरोकार्बन। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्या करती है, ओजोन को नुकसान पहुंचाती है, डिप्लीट्स ओजोन।
ये ओजोन को नुकसान पहुँचाने वाली गैस है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो <clears throat> ओजोन के परत की मोटाई को, ओजोन का जो परत है उसकी मोटाई को डॉब्सन इकाई में मापा जाता है। डॉब्सन इकाई है ओजोन परत के मोटाई को मापने के लिए, डॉब्सन यूनिट में इसे मापा जाता है ओजोन परत को। It is measured in Dobson unit. लेकिन 1985 की बात है, 1985 के ओजोन में एक छिद्र पाया गया, हॉल पाया गया है ना, छिद्र पाया गया। और इस हॉल की वजह क्या थी? यही गैस क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और ये गैस निकलता कहाँ कहाँ से है? ये गैस रेफ्रिजरेटर से निकलता है, एसी से निकलता है, है ना। ये सारे स्रोत हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस के, इन्हीं से निकलता है ये और इसको नुकसान पहुंचाता है। तो 1985 में ओजोन के अंदर एक होल पाया गया, हालाँकि अंटार्कटिका के ऊपर पाया गया था। तो इसी होल को देखते हुए 16 सितंबर 1987 को, 16 सितंबर 1987 को कनाडा के मॉन्ट्रियल नाम के एक शहर में मीटिंग बुलाई गई। कनाडा के मॉन्ट्रियल नाम के शहर में एक मीटिंग बुलाई गई कि किस तरह से इसको कंट्रोल किया जाए, सही किया जाए। ये कनाडा में एक शहर है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? Montreal protocol is related to, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत के बचाव से संबंधित है, related to the preservation of ozone layer. इसी के लिए इसको बुलाया, ये मीटिंग करवाई गई थी, ठीक है। और ये कनाडा में है, मॉन्ट्रियल कनाडा का एक शहर है, इट इज इन कनाडा। और इसीलिए हर साल 16 सितंबर को ओजोन प्रिजर्वेशन डे मनाया जाता है, हर साल मनाते हैं 16 सितंबर, सिक्सटीन्थ सितंबर को ओजोन डे मनाया जाता है, ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को, ठीक है। तो ये चीजें जाननी थी हमें ओजोन के बारे में। अब एयर पॉल्यूशन में, चलो अब एयर पॉल्यूशन में एक लाइकेन के बारे में डिस्कस करते हैं।
लाइकेन क्या होता है जरा जानते हैं। देखो एक्चुअली लाइकेन सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप एक परस्पर संबंध होता है। परस्पर संबंध एक ऐसा संबंध है जिसमें दो जीव एक साथ रहकर एक दूसरे की हेल्प करते हैं। तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप किस किस के बीच है? ये एक तो एल्गी और दूसरा फंजाई, इन दोनों के बीच में। एल्गी को शैवाल कहते हैं और फंजाई को कवक कहते हैं। तो ये दोनों एक साथ रहते हैं, दोनों एक साथ रहते हैं, तो इसी इंटरेक्शन को लाइकेन कहा गया है, इसी पौधे को लाइकेन कहा गया है। दोनों के मिलने से बनता है, ठीक है। तो इसमें जो एल्गी है, जो एल्गी है यानी कि शैवाल, ये एक प्लांट होता है, ये प्लांट है, वनस्पति है, ठीक है। और ये प्रकाश संश्लेषण करके भोजन बनाता है, ये यहाँ पे प्रकाश संश्लेषण करता है, फोटोसिंथेसिस करता है, फोटोसिंथेसिस। वहीं अगर हम फंजाई की बात करें, कवक की, फंजाई या कवक की बात करें, तो ये जो फंजाई है ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता, है ना, इसमें प्रकाश संश्लेषण नहीं होता। तो ये फिर एक दूसरे की हेल्प कैसे करते हैं? एल्गी जो कुछ भी फूड बनाता है, एल्गी फंजाई के साथ शेयर करता है। शैवाल जो कुछ भी भोजन बनाता है वो फंजाई को देता है, ठीक है ना। Algae provides food to fungi, शैवाल कवक को भोजन प्रदान करता है, शैवाल कवक को भोजन प्रदान करता है। और बदले में फंजाई इसे क्या देता है? बदले में फंजाई इसे वाटर एंड मिनरल देता है, जल और खनिज लवण, ठीक है। And fungi provides water and mineral, कवक जल और खनिज लवण प्रदान करता है। तो इस तरह से एक दूसरे के साथ रह के हेल्प कर रहे हैं। अब हम इसे एयर पॉल्यूशन में क्यों पढ़ रहे हैं, है ना, हम इसको एयर पॉल्यूशन में क्यों समझ रहे हैं लाइकेन को? क्योंकि लाइकेन एयर पॉल्यूशन का एक अच्छा इंडिकेटर होता है, good indicator of air pollution, good indicator of air pollution, वायु प्रदूषण का सूचक होता है, वायु प्रदूषण का सूचक होता है। इसीलिए अगर कहीं भी एयर पॉल्यूशन है तो वहां पे लाइकेन ग्रो नहीं कर सकता। तो एयर पॉल्यूशन जहां भी होता है वहां लाइकेन ग्रो नहीं कर सकता, लाइकेन वहां वृद्धि नहीं कर सकता। तो इसीलिए इसको गुड इंडिकेटर माना गया है एयर पॉल्यूशन का, लाइकेन को। चलो यहां तक जो भी पढ़ाया है क्लियर है, किसी को कोई डाउट तो नहीं? आई होप कि आप सभी को समझ आ रहा होगा ये सारा पॉइंट। सो भी जाते हो क्या सभी लोग पढ़ते पढ़ते, या फिर रिप्लाई करने में दिक्कत होती है? <clears throat> तो ये लाइकेन था और एयर पोल्यूशन का इंडिकेटर। आगे आते हैं अब। अब हम एयर पोल्यूशन में एक पॉइंट पढ़ेंगे, Bhopal gas tragedy. Bhopal gas त्रासदी के बारे में जानेंगे। भोपाल गैस ट्रेजेडी, देखो भोपाल गैस ट्रेजेडी तो है 2-3 दिसंबर 1984 को हुआ, 2-3 दिसंबर 1984 को। ये एक्चुअली यूनियन कार्बाइड नाम की एक फर्टिलाइजर कंपनी थी, एक उर्वरक कंपनी थी। तो इसी कंपनी से गैस का नाम पूछा जाता है, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था। ठीक है, मिथाइल आइसोसाइनाइड, ये गैस का नाम पूछा जाता है कि कौन सी गैस का रिसाव हुआ था इस घटना में, और काफी लोग इसमें मारे गए थे। तो भारत के इतिहास में एक बहुत बड़ी घटना है ये। दो ही चीज यहाँ पे मेन है, एक तो कब हुई थी घटना और गैस का नाम। और ये जो भोपाल गैस ट्रेजेडी है, भोपाल गैस त्रासदी जो है, ये कंपनी का नाम मैं बता दूं, यूनियन कार्बाइड नाम के कंपनी से गैस का रिसाव हुआ था। यूनियन कार्बाइड नाम की एक कंपनी थी, इसी से गैस का रिसाव हुआ था।
चलो जी आगे बढ़ते हैं। तो ये आपके सारे के सारे वो पॉइंट थे जो आपको एयर पोल्यूशन में पढ़ने थे, जो एयर पोल्यूशन के अंतर्गत हमें डिस्कस करना था। एक बार फिर से दिखा दूं क्या क्या टॉपिक थे आपके एयर पोल्यूशन में। एक तो हमने सबसे पहले पॉल्यूटेंट्स पढ़ा, प्राइमरी जो डायरेक्ट सोर्सेज से आते हैं SO2 NO2, दूसरा सेकेंडरी जो अब जब ये आ जाते हैं एनवायरनमेंट में तो ये रिएक्ट करके इन्हें बनाते हैं, तो पैन और ओजोन सेकेंडरी में आ जाता है। अगला हमने पढ़ा ग्रीन हाउस गैस, ये सारे ग्रीन हाउस गैसेस की कैटेगरी है। ग्रीन हाउस गैस वो होते हैं जो सन से आने वाले हीट को ट्रैप करते हैं, अर्थ के टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। लेकिन अगर इन्हीं की मात्रा बढ़ जाएगी तो ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाएगा अर्थ का, जिसको ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। फिर आपने पढ़ा, ये मैंने ऐसे ही आपको एक एग्जांपल बताया था। फिर हमने एसिड रेन के बारे में पढ़ा कि कार्बन डाइऑक्साइड, SO2, NO2 ये तीनों एसिड बनाते हैं वाटर के साथ रिएक्ट करके, और ये तीनों गैस बनते कैसे हैं, इन गैसेस का निर्माण कैसे होता है, ये गैसेस बनते कैसे हैं, CO2, SO2, NO2, ये गैसेस वाटर से रिएक्ट करके बनते हैं। जब ऊपर जाते हैं तो वाटर से रिएक्ट करके कार्बोनिक एसिड बनाते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं, नाइट्रिक एसिड बनाते हैं। और जब यही एसिड पृथ्वी पे आते हैं तो ये रेन का पीएच 5.6 से कम कर देते हैं, वर्षा का पीएच 5.6 से कम कर देते हैं, तो इसलिए इसको एसिड रेन कहा जाता है। एसिड रेन के हार्मफुल इफेक्ट क्या थे? त्वचा पे संबंधी रोग, स्किन इरिटेशन, मिट्टी की उर्वरकता कम होना और ताजमहल जैसे जो ऐतिहासिक इमारतें हैं इनको भी ये नुकसान पहुंचाती है, इनको भी इससे नुकसान पहुंचता है। इसके बाद हमने पढ़ा ओजोन लेयर। तो ओजोन लेयर 50 किलोमीटर की हाइट पर है स्ट्रेटोस्फीयर में, हार्मफुल यूवी रेडिएशंस को रोकता है। डॉब्सन इसकी मोटाई को मापने की इकाई होती है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ध्यान रखना किससे रिलेटेड है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन लेयर से रिलेटेड है, ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। और ये लेयर्स बताया था मैंने आपको एटमॉस्फेयर के। Lichen good indicator of air pollution, वायु प्रदूषण का अच्छा सूचक होता है। इसके बाद ये भोपाल गैस त्रासदी। इसके बाद मैं कुछ इन्वायरमेंट यानी कि एयर पोल्यूशन से रिलेटेड कुछ समिट भी बता दूं, जैसे कि अर्थ समिट, अर्थ समिट, ठीक है, पृथ्वी सम्मेलन।
पृथ्वी सम्मेलन 2003 और क्योटो प्रोटोकॉल, ये ब्राजील में हुआ था, ब्राजील के रियो डी जनेरियो में हुआ था, ब्राजील में पड़ता है ये रियो डी जनेरियो। इसके बाद है क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल भी ओजोन परत, आ, मतलब ओजोन कह रहा हूँ, क्योटो प्रोटोकॉल भी वायु प्रदूषण से रिलेटेड है। और क्योटो जापान का एक शहर है, ठीक है, क्योटो जापान का एक शहर है, यहीं पे ये प्रोटोकॉल हुआ था, 1997 में हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल। तो ये दोनों ही एनवायरनमेंट एयर पॉल्यूशन से रिलेटेड समिट हो जाते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल और अर्थ समिट। और एक पीछे भी बताया मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल ओजोन से रिलेटेड है। पीछे जो मैंने आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बताया था ये ओजोन से रिलेटेड है। तो अब हम शुरू करेंगे वाटर पॉल्यूशन, अब हम जल प्रदूषण के बारे में जानेंगे, ठीक है। चलो एयर के बाद अगला है अब जल प्रदूषण। तो जल प्रदूषण में पहले जानते हैं रामसार कन्वेंशन क्या है, रामसार सम्मेलन क्या है। इस तरह के कन्वेंशन वगैरह से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना, इसलिए आपको ये पढ़ा रहा हूँ रामसार इन्वायरमेंट में। तो रामसार कन्वेंशन क्या है, रामसार सम्मेलन क्या है। एक्चुअली रामसार ईरान में एक शहर है, रामसार ईरान का एक शहर है। तो यहाँ पे 1971 में एक मीटिंग बुलाई गई कि दुनिया भर के जो भी वेटलैंड है, वेटलैंड बोले तो झील वगैरह, दुनिया की जो भी आर्द्र भूमि है, क्योंकि देखो वेटलैंड जो होता है आर्द्र भूमि, ये बहुत सारी चीज़ों को के लिए ज़रूरी होता है, लाइक जैसे बर्ड्स वगैरह भी इसमें रहते हैं, जलीय जीव भी रहते हैं। तो अगर हम इन लेक्स को प्रिजर्व नहीं करेंगे, अगर हम इन वेटलैंड्स को प्रिजर्व नहीं करेंगे, तो इससे उनको भी नुकसान पहुंचेगा, ठीक है, जो इसमें रहने वाले जीव है उनको भी नुकसान पहुंचेगा। तो दुनिया भर के ऐसे खास वेटलैंड्स को, आर्द्र भूमियों को संरक्षण देने के लिए ईरान के रामसार में सम्मेलन गठित किया गया और इसी को रामसार कन्वेंशन कहते हैं। तो Ramsar convention is related to preservation of wetland. Ramsar सम्मेलन जो है आर्द्र भूमियों के संरक्षण से संबंधित है। तो अभी फिलहाल प्रेजेंट में अगर हम बात करें तो प्रेजेंट ऐसे पिछहत्तर लेक्स हैं, 75 रामसार साइट्स हैं इंडिया में, ऐसे पिछहत्तर वेटलैंड्स है, आर्द्र भूमि है, जिनको इस लिस्ट में इंक्लूड किया गया है कि इनका संरक्षण किया जाना चाहिए, कि ये बेहद जरूरी है, ठीक है। अब देखो आई मीन कि सारे देश इसमें क्यों इंटरेस्ट लेते हैं, क्योंकि देखो इन्वायरमेंट ना किसी एक का नहीं होता है ना, इन्वायरमेंट पे अगर असर है तो वो तो कहीं से भी कहीं फैलेगा, ठीक है ना। तो इसीलिए वर्ल्ड लेवल पे इनका कन्वेंशन होता है, इसे कोई एक या दो देश सही नहीं कर सकते, इसको ग्रुप ऑफ कंट्रीज के द्वारा ही सही किया जा सकता है, चाहे कोई भी इशू हो इन्वायरमेंट से रिलेटेड। तो इसलिए कन्वेंशन वगैरह यहाँ पे आप देखते हो। तो रामसार कन्वेंशन अभी पिछहत्तर राम साइट साइट रामसार साइट्स है। हमारे देश में जो फर्स्ट रामसार साइट था, पहला जो रामसार क्षेत्र था, डेट वाज चिल्का लेक, जो कि उड़ीसा के अंदर पड़ता है। ये उड़ीसा के अंदर में झील है, चिल्का झील। ये पहला रामसार साइट था हमारे इंडिया में। चिल्का हमारे देश का सबसे बड़ा झील भी है, ठीक है, समुद्र से अलग होके बना है, सबसे बड़ा झील है, लेकिन खारे पानी का झील है। वैसे मीठे पानी का जो सबसे बड़ा झील है हमारे यहाँ पे वो वूलर है, ठीक है। तो लेक्स वगैरह भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो चिल्का पहला रामसार साइट था, और अभी वाला याद रखेंगे, इस साल भी कई जुड़े हैं। ये करंट का भी क्वेश्चन है, ये जरूर पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में कि करंट में इंडिया में कितने रामसार साइट्स हैं, तो ये करंट का भी क्वेश्चन है, तो पूरे पूरे चांस है इसके आने के एग्जाम के अंदर में, ठीक है। चलो अब ये बताओ कि कोई डाउट किसी को, आई मीन कि देखो इतना तो अभी टाइम नहीं है कि ये वाटर टॉपिक खत्म हो पाएगा, वाटर पॉल्यूशन, तो इसको अब हम अगली क्लास से रखेंगे। एयर पॉल्यूशन मैंने आज आपको पूरा करा दिया, ठीक है। एयर पॉल्यूशन और उससे रिलेटेड जो भी इश्यूज है वो खत्म हो गया है, और बाकी पॉल्यूशन वाला पार्ट जो है अगली क्लास से हम शुरू करेंगे। और अभी तक जो पढ़ाया है मैंने, तो इसमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम या डाउट या दिक्कत हो तो वो आप भले ही पूछ सकते हैं और ज़रूर पूछ भी लें, ठीक है। या फिर पिछली क्लास में भी कुछ पढ़ाया हो और उसमें आपको कुछ ना समझ आया हो, ठीक है, या कोई डाउट हो। तो आई थिंक किसी को कोई डाउट नहीं है, है ना, कोई कुछ नहीं पूछना चाहता। पैन सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होता है, पैन ये आपने पढ़ा था।
वही बताता हूं मैं। ये था पैन। पैन सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होता है, पॉलीएक्राइल नाइट्रेट होता है, ये पैन होता है। तो आज मैंने आपको ENERGY भी पढ़ाया था, ENERGY टॉपिक भी देख लेंगे आप लोग, ENERGY, food chain, food web, ये सारी चीजें भी देख लेना। ओके, चलो फिर फाइनली अगली क्लास में मिलते हैं। आई होप कि अब किसी को कोई डाउट है नहीं।